सभी को नमस्कार इस समय मद्यप्रदेश के खंडवा के आनन नगर क्षेतर में हैं सामने दिली दरबार है और आगे ग्रेंड लॉज है यानि आनन्द परिसर के बैक साइड में हम है कल गुड़ी पडवा है और गुड़ी पडवा से ही सांस्कितिक कारेकरम की शुरुवात हो जाती है और बहुत सारे सांस्कितिक कारेकरम स्कूलों के अलावा कॉलिजिस के अलावा बहुत सारी संस्थाएं करती है क्योंकि हिंदू नववर्ष की शुरुवात गुडी पड़वा के दिन होती है इस दिन बहुत से लोग नया बिजनेस शुरू करते हैं और अब देश में सबसे अच्छी बात यह कि नारी शक्ती भी यानी महिलाएं भी बिजनेस को लेकर बढ़ चड़ कर हिसा ले रही हैं और घर के काम के साथ साथ घर से ही स्टार्ट अप कर रही हैं और ऐसा ही एक स्टार्ट अप खंडवा की एक महिला ने किया है जो दशोरे परिवार की हैं काफी समरिद परिवार है उनके husband C.A. भी है और ये जो है उनका board है भारती ड्रामा dresses की बात करें तो जितने भी सांस्कितिक कारेकरम होते हैं उनके वस्तरों के अलावा ज्वैलरी भी यहां पर rent पर मिलती है और ये जो है वो घर है घर से ही उन्होंने business शुरू किया है स्टार्टप शुरू किया है भारती dresses चलिए उपर लेकर चलते हैं किस तरह की dresses है और क्या-क्या यहां मिलता है चलिए अब हम आ गए हैं उपर जहां पर पूरा गोदाम भरा हुआ है पूरा माल भरा हुआ है सभी देवी देवताओं को लेकर और सबसे अच्छी बात या है कि गंगोр का पर्व चल रहा है गंगोर के पर्व को लेकर भी इनके पर dresses उपलब्द हैं और उसके और अलबाख अलग करेक्टर को लेकर इस नवरी पे यूज करते हैं वो भी उपलब्द है एक चीज और इन्हों ने जो बताई वो इस इस शौप की यूएसपी है अगर आप जिस दिन आप यह कोस्ट्यूम लेके जाते हैं then suppose आपका पर्फम्ट bashá zijn और आप एक दिन पहले ले कर जाते हैं generally यह होता है कि एक दिन पहले और कोई ले कर जाता है तो दो दिन का रेंट जो है वह लिया जाता है लेकिन अगर आप यहां से एक दिन पहले भी लेकर जाते हैं तो अभी शुरुवात में यह रिबेट दे रहे हैं जिस दिन आपका यूज होगा उसी दिन का रेंट यह लेने वाले हैं कई अलमारियां यहां यहां पर भरी हुई है अगर को संख्य कासी चाहिए तो वोsınız आपको मिल जानी है तो चली की मुलाकात करते हैं क्या नाम है उैसे किसी को क्वांटिटी चाहिए पचास सही अवलेबल है एक ही दिन का चार्ज करेंगी वह दो दिन पहले भी लेकर के जा सकते हैं यह आपको जोलरी दिखा भी देते हैं और जो कॉस्ट्यूम के साथ और्नमेंट लगते हैं वह भी यहां पर मौझूद है तो कुल में लाकर यह है कि अगर आपके बच्चे स्कूल में पढ़ते हैं और फंक्शन्स को लेकर उनकी ड्रेस को लेकर आप टेंशन में रहते हैं औ और आपको यह समझ में नहीं आता कि हमें कहां जाना चाहिए तो डेफिनेटली आपके लिए अच्छा ऑप्शन है